Hi friends, welcome to Pal Creation. आज हम compost bin बनाएंगे। कंपोस्ट बिन बनाने के लिए हमने ये दो मटके लिए हैं। हम ये मटका इसके ऊपर रख के इसका मेजरमेंट ले लेंगे। आप देख सकते हैं ये मटका यूज किया हुआ है। पहले मैं इसमें compost बनाती थी, लेकिन ये एक ही पॉट होने की वजह से मुझे ये मटका भरने के बाद थोड़ा सा गैप देना। अभी दो मटकों का हम compost bin बनाएंगे। इस तरह से हम मटके एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे। अब हम इसे चौक की सहायता से मार्क कर लेंगे। हम इसे मार्क कर लेते हैं। हमने अच्छे से मार्क कर लिया है। अब हम ऊपर का मटका निकाल लेते हैं। नीचे के मटके का ये राउंड शेप हमने मार्क कर लिया है। अब हम इसके बीच में एक चौकोन बना लेंगे। अब हम इसे काट लेंगे या ड्रिल मशीन से छेद कर लेंगे। ड्रिल करने से पहले इसे हमने अच्छे तरह से गीला कर लिया है। अब हम इसे इसके ऊपर ड्रिल करते हैं। इसी तरह से हम सब और छेद कर लेते हैं। इस तरह से हमने चारों साइड से ड्रिल कर लिया है। अब हम ये बीच से काट के ये पूरा चौकोन अंदर का निकाल लेंगे। होल कर लिया है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। और हमारे पास ये जाली के दो टुकड़े हैं। ये हमारे पास जाली के दो टुकड़े हैं। एक को हम सीधा लगाएंगे और एक को आड़ा।
लगाएंगे, ऐसे हम डालेंगे। उसके लिए हमें इसके बीच में ये डालना पड़ेगा। इसे अंदर अच्छे से फिक्स कर देना है। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब हम ये पॉट को दूसरे पॉट के ऊपर रख देंगे। इस तरह से हमने ये पॉट एक दूसरे के ऊपर रख दिया है। अब हम इसमें जो घर में बचा हुआ जो सब्जियों का गार्बेज होता है वो हम डालेंगे। अब हम देखेंगे compost bin में हम क्या क्या डाल सकते हैं। ये मेथी की सब्जी की डंठन है, जो हमने मेथी की सब्जी साफ करने के बाद बचता है वो, पत्ता गोभी की डंडियाँ, ये बहुत मोटी होती है इसलिए मैंने ये काट लिया है। सूखे पत्ते, अंडे के छिलके, केले के छिलके और हर तरह का गीला जो कचरा हमारे किचन में से निकलता है वो हम डाल सकते हैं। अब हम अंडे के छिलके ये पूरे के पूरे डाल के भी कर सकते हैं, लेकिन अंडे के छिलके का compost बनने के में देर लगता है। तो अब हम क्या करेंगे, ये मैंने एक डब्बे में डाल लिया है और हम इसे ऐसे इसका चूरा बना लेंगे। फिर हम इसे compost bin में डालेंगे। अब हम ये सारा कचरा ये पॉट में डाल देंगे। इसी तरह से हम सारा कचरा रोज डाल देंगे। तो फिर ये गलने के बाद हमने जो नीचे जाली लगाई है उससे निकल के नीचे के मटके में आ जाएगा।
अब हम इसे ढक देंगे और कम धूप की जगह पे रख देंगे। और हम compost का एंड प्रोडक्ट मीन्स compost जो हम हमारा वीडियो का दूसरे पार्ट पे देखेंगे, तब हम पूरी तरह से देखेंगे कि compost बनने के बाद उसे क्या करना है, वो हमारे दूसरे पार्ट पे देखेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और subscribe करें।